नमस्कार दोस्तों, Truck Talks के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं टाटा मोटर्स की BS6 Compilant Intra V30 और intra V10 के कंपैरिजन के बारे में। मेरे बहुत सारे व्यूअर्स के मन में डाउट था कि क्या ये दोनों गाड़ियां सेम है, तो दोस्तों ये दोनों गाड़ियां बिल्कुल भी सेम नहीं है। इनके पेलोड में, इनके इंजन में और इनके लेआउट में थोड़ा सा डिफरेंस है। उन्हीं चीजों के बारे में हम इस वीडियो में विस्तार में बात करेंगे। उसी के साथ साथ इन गाड़ियों के प्राइस, माइलेज, स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के बारे में भी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा। और दोस्तों वीडियो में जाने से पहले मैं आपको एक ऐप के बारे में बताना चाहूंगा जो मेरे सभी ट्रांसपोर्टर भाइयों और ट्रक मालिकों के लिए काफी फायदेमंद ऐप है।
नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐप के बारे में बताना चाहूंगा जो आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। VAHAK ऐप। VAHAK ऐप भारत का सबसे बड़ा ऑनलाइन ट्रांसपोर्ट मार्केट है। दोस्तों आप आज ही VAHAK ऐप के जरिए अपनी ट्रक को VAHAK के साथ जोड़कर अपने लिए ऑनलाइन लोड पा सकते हैं, वो भी कुछ ही मिनटों में। VAHAK ऐप प्ले स्टोर पर उपलब्ध है। मोबाइल नंबर और ओटीपी के जरिए आप एक मिनट के अंदर अंदर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। VAHAK एक ऑनलाइन पॉकेट डायरेक्टरी है जहां आप दो लाख से भी ज्यादा ट्रांसपोर्टरों से सीधा संपर्क कर सकते हैं, वो भी आसानी से। अब आप अपने लोड के लिए ऑनलाइन ट्रक बुक कर सकते हैं। ऑल इंडिया के लिए ट्रक, ट्रेलर, कंटेनर और टैंकर भी बुक कर सकते हैं, कभी भी कहीं भी। लोड पोस्ट करने के कुछ मिनटों बाद ही आपको तुरंत बोलियां प्राप्त होंगी, जिनमें से आपको जो सही लगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और जी हाँ दोस्तों, अगर आप ट्रक मालिक हैं तो आप VAHAK के साथ अपना ट्रक भी जोड़ सकते हैं और ऑनलाइन लोड पा सकते हैं। VAHAK ऐप पर आप आसानी से सारे कागजात भेज और पा सकते हैं। VAHAK ऐप शून्य टक्का कमीशन पर काम करती है, यानी कि जीरो परसेंट कमीशन पर काम करती है। तो आज ही VAHAK ऐप डाउनलोड करके VAHAK के साथ जुड़कर अपने व्यवसाय को तरक्की की सीढ़ियों तक ले जाए। मेरी वीडियो देखने वाले सभी ट्रक मालिक, ट्रांसपोर्ट व्यवसाय मालिक और फ्लीट ऑपरेटर से मेरा यही निवेदन है कि आज ही अपने फोन पर VAHAK ऐप इंस्टॉल करके उसका डेमो लेकर अपने व्यवसाय को तरक्की की सीढ़ियों तक ले जाए। डिस्क्रिप्शन में दिए गए ऐप लिंक से आप आज ही डाउनलोड कर सकते हैं VAHAK ऐप, एक बड़ा कदम डिजिटल भारत की ओर। धन्यवाद।
दोस्तों ये रही टाटा मोटर्स की BS6 Compilant Intra V10 और intra V30। ये गाड़ियां SCV यानी कि स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स के सेगमेंट में आने वाली गाड़ियां हैं। टाटा मोटर्स की intra सीरीज टाटा मोटर्स के प्रीमियम टफ डिजाइन फिलोसॉफी पर आधारित है। आगे की ओर मौजूद क्लियर लेंस हेडलैम्प्स और बोल्ड ग्रिल इस गाड़ी को एक आकर्षक रोड प्रेजेंस और आकर्षक लुक प्रदान करते हैं। टाटा मोटर्स की intra में दो वेरिएंट्स अवेलेबल है, वो है intra V10 और intra V30। इन दोनों गाड़ियों में बहुत डिफरेंस है दोस्तों, और इन दोनों गाड़ियों में आपको नॉन एसी के साथ साथ एसी का पर्याय भी उपलब्ध है। मुख्य डिफरेंस ये है कि इन गाड़ियों में अलग अलग एचपी के इंजन का इस्तेमाल किया गया है। intra V10 जो गाड़ी है वो एक टन के पेलोड सेगमेंट में आने वाली गाड़ी है और intra V30 एक दशमलव तीन टन के पेलोड सेगमेंट में आने वाली गाड़ी है। आइए सबसे पहले इन गाड़ियों की एक शोरूम प्राइस रेंज के बारे में बात करते हैं। टाटा मोटर्स की intra V10 के नॉन एसी वेरिएंट की प्राइस रेंज छह लाख अड़तीस हजार आठ सौ रुपए से शुरू होती है और एसी वेरिएंट की प्राइस रेंज छह लाख साठ हजार चार सौ आठ रुपए से शुरू होती है। दोस्तों ये एक शोरूम मुंबई कीमत है, इस चीज का ध्यान दीजिएगा। टाटा मोटर्स की intra V30 का एक showroom price range non AC variant का सात लाख बारह हजार तीन सौ रुपए से शुरू होता है और एसी वेरिएंट का सात लाख तिरालीस हजार छह सौ रुपए से शुरू होता है। दोस्तों ये एक शोरूम प्राइसेस है, इस चीज का ध्यान दीजिएगा। अगर आप ये वीडियो मुंबई, ठाणे और नवी मुंबई के इलाके से देख रहे हो और इन गाड़ियों के बारे में अधिक जानकारी और प्राइसिंग डिटेल्स के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो नीचे आ रहे इन नंबर्स पर आप संपर्क कर सकते हैं। आइए जानते हैं इन गाड़ियों के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इंट्रा V10 की बात करें तो इस गाड़ी में लगा है टू सिलेंडर्स इनलाइन 800 सीसी का direct injection turbocharge intercooled diesel BS6 engine. दोस्तों, ये इंजन SCR यानी कि सिलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन प्रणाली पर चलने वाला इंजन है, जो इस गाड़ी को BS6 component बना देता है। ये इंजन इस गाड़ी को मैक्सिमम पावर देता है 44 HP की 3750 आरपीएम पर और 110 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क 1750 से 2500 के आरपीएम पर। वहीं पर टाटा मोटर्स की इंट्रा V30 में फोर सिलेंडर्स इनलाइन चौदह सीसी का यानी कि 1.5 लीटर का direct injection diesel BS6 engine इस्तेमाल किया गया है और ये इंजन LNT यानी कि लीन नॉक्स ट्रैप टेक्नोलॉजी पर आधारित है, जो इसे BS6 component बना देता है। ये इंजन इस गाड़ी को मैक्सिमम पावर देता है 70 एचपी की 4000 आरपीएम पर और 140 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क 1800 से 3000 के आरपीएम पर। ये इन दोनों गाड़ियों का मुख्य डिफरेंस है कि इंट्रा V10 में 44 एचपी का इंजन इस्तेमाल किया गया है और इंट्रा V30 में 70 एचपी का अधिक ताकतवर इंजन इस्तेमाल किया गया है। और BS6 नॉर्म्स को मीट करने के लिए दोनों गाड़ियों में टेक्नोलॉजी भी अलग अलग इस्तेमाल की गई है। इंट्रा V10 में SCR यानी कि सिलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन की प्रणाली इस्तेमाल की गई है, जिसमें आपको 10 लीटर की एड ब्लू यानी कि डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड की टंकी भी दी गई है, जिसे आपको निर्धारित सर्विस इंटरवल पर फिलअप करवाना पड़ेगा। वहीं पर इंट्रा V30 में LNT यानी कि लीन नॉक्स ट्रैप DPF technology इस्तेमाल की गई है, जिसमें आपको किसी भी प्रकार का DEF यानी कि डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड डालने की जरूरत नहीं है। दोनों गाड़ियों में आपको रीजनरेशन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। रीजनरेशन पर हम एक डिटेल्ड वीडियो जल्द ही हमारे चैनल पर लाने वाले हैं। गियरबॉक्स की बात करें तो दोनों गाड़ियों में बिल्कुल सेम गियरबॉक्स इस्तेमाल किया गया है। वो है GBS 65 five speed manual synchromesh type gearbox 215 millimetre diameter के क्लच के साथ। और भाई लोग, ये गियर लीवर एक डैशबोर्ड माउंटेड गियर लीवर है जो कि केबल शिफ्ट मैकेनिज्म के साथ आता है और ये काफी कंफर्टेबल होता है, जिसमें आपको गियर बदलते वक्त बिल्कुल झटके महसूस नहीं होते। और कुछ ड्राइवर से बात करके हमने पता लगाया कि गियर शिफ्ट करने में ये गाड़ी काफी स्मूथ है, जो इस गाड़ी को एक बढ़िया ड्राइविंग कंफर्ट प्रदान करते हैं। इंट्रा V10 में आपको तिरालीस टके की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता मिलती है और इंट्रा V30 में आपको 37% की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता मिलती है। सस्पेंशन की बात करें तो दोनों गाड़ियों में semi elliptical leaf spring type suspension यानी कि पाटे कमाने वाला सस्पेंशन इस्तेमाल किया गया है हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक शॉक ऑब्जर्वर्स के साथ। इंट्रा V10 में आगे वाले एक्सल पर छह लीव्स यानी कि छह पट्टे और पीछे वाले एक्सल पर सात लीव्स यानी कि सात पट्टे दिए गए हैं। और इंट्रा V30 में आगे वाले एक्सल पर पांच लीव्स यानी कि पांच पट्टे और पीछे वाले एक्सल पर आठ लीव्स यानी कि आठ पट्टे दिए गए हैं, जो काफी स्ट्रॉन्ग सस्पेंशन है। और दोस्तों, ये एक ओवरस्लंग सस्पेंशन है, यानी कि दोस्तों इसके लीफ स्प्रिंग का सेटअप एक्सल के ऊपर मौजूद होता है, जो इस गाड़ी को एक बढ़िया ग्राउंड क्लियरेंस के साथ साथ काफी बढ़िया लोड कैरिंग कैपेसिटी प्रदान करता है। आइए दोस्तों, दोनों गाड़ियों के वजन और आयाम यानी कि वेट्स एंड डायमेंशंस के बारे में जानते हैं।
Intra V10 का GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट है 2120 किलो और इस गाड़ी का पेलोड कैपेसिटी है 1000 किलो यानी कि एक टन। इंट्रा V30 का GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट है पच्चीस सौ पैंसठ केजी और इस गाड़ी में आप 1300 किलो यानी कि 1.3 टन का रेटेड पेलोड ले जा सकते हैं। इंट्रा V10 का व्हील बेस है 2250 मिलीमीटर्स और इंट्रा V30 का व्हील बेस थोड़ा लंबा है यानी कि 2450 मिलीमीटर्स। लोड बॉडी यानी कि पीछे के डाले की लंबाई चौड़ाई की बात करें तो इंट्रा V10 में आपको 8.2 फीट लंबा डाला मिलता है और उसकी चौड़ाई है 5.3 फीट। वहीं पर इंट्रा V30 में आपको थोड़ा सा बड़ा यानी कि 8 फीट 8 इंच लंबा और 5 फीट 3 इंच चौड़ा डाला मिलता है, जो इस गाड़ी को एक बढ़िया लोड कैरिंग कैपेसिटी प्रदान करता है। डीजल टैंक की बात करें तो इंट्रा V10 में आपको 30 लीटर की डीजल टैंक दी गई है और इंट्रा V30 में आपको 35 लीटर का डीजल फ्यूल टैंक दिया गया है। इंट्रा V10 में आपको 10 लीटर का DEF यानी कि डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड का टैंक भी दिया गया है, क्योंकि ये गाड़ी SCR यानी कि सिलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन प्रणाली पर चलने वाली एक गाड़ी है। और इंट्रा V30 में आपको ऐसा कोई टैंक नहीं दिखेगा क्योंकि ये गाड़ी LNT यानी कि लीन नॉक्स ट्रैप टेक्नोलॉजी पर चलने वाली एक गाड़ी है। टायर साइज की बात करें तो इंट्रा V10 में आपको एक सौ पैंसठ आर फोर्टीन यानी कि चौदह इंच के टायर्स दिए गए हैं और इंट्रा V30 में आपको एक सौ पिचासी आर फोर्टीन यानी कि चौदह इंच के टायर्स दिए गए हैं। दोस्तों इंट्रा V30 दिखने में इंट्रा V10 से थोड़ी ऊंची जरूर लगती है। वारंटी आपको दोनों गाड़ियों पर बिल्कुल सेम दी गई है, यानी कि दो साल बहत्तर हजार किलोमीटर की वारंटी, जो मेरे हिसाब से काफी बढ़िया है। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो इंट्रा V10 और इंट्रा V30 का ग्राउंड क्लियरेंस बिल्कुल सेम है, यानी कि 175 मिलीमीटर का, जो इन गाड़ी को कच्चे एवं पक्के रास्तों पर चलाने के लिए काबिल बना देता है। माइलेज एवरेज की बात करें तो इंट्रा V10 से आप 18 से 19 किलोमीटर प्रति लीटर का एवरेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वहीं पर इंट्रा V30 से आप 15 से 16 किलोमीटर प्रति लीटर का एवरेज एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों गाड़ी का माइलेज, गाड़ी को चलाने का तरीका, गाड़ी में की हुई लोडिंग और रास्ते की कंडीशन पर निर्भर करता है, इस चीज का जरूर ध्यान दीजिएगा। आइए जानते हैं टाटा मोटर्स की इंट्रा सीरीज में मिलने वाले फीचर्स के बारे में। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि इन दोनों गाड़ियों में आपको एसी और नॉन एसी मॉडल्स के पर्याय उपलब्ध है, तो आप आपके एप्लीकेशन और नीड के हिसाब से इन दोनों में से एक चूज कर सकते हैं। ये मुझे इस गाड़ी का सबसे बेहतरीन फीचर लगा है, क्योंकि आज के जमाने में एसी एक जरूरत बन चुकी है। एसी की बदौलत ड्राइवर लंबी दूरी तक गाड़ी बड़ी सुकून से चला सकता है। उसी के साथ साथ टाटा इंट्रा में आपको मिलते हैं काफी स्टाइलिश लुक्स। आगे की ओर मौजूद क्लियर लेंस हेडलैम्प्स और बोल्ड ग्रिल इस गाड़ी को एक बढ़िया रोड प्रेजेंस प्रदान करते हैं। ड्राइवर कंफर्ट के लिए इस गाड़ी में केबल शिफ्ट मैकेनिज्म वाला gear box dashboard mounted gear lever के साथ दिया गया है, ताकि गियर बदलते वक्त झटके कम से कम महसूस हो और गाड़ी का गियर शिफ्टिंग एक्सपीरियंस भी स्मूथ हो। उसी के साथ साथ इस गाड़ी में EPAS यानी कि इलेक्ट्रॉनिक पावर असिस्टेड स्टीयरिंग दी गई है, जो इस गाड़ी के ड्राइविंग एक्सपीरियंस को अधिक सुधारना देती है और इसका स्टीयरिंग वाकई में काफी स्मूथ है, जो मैंने खुद फील किया था। उसी के साथ साथ फ्यूल इकोनॉमी बढ़ाने के लिए इसमें आपको इको स्विच भी दिया गया है। इंट्रा V10 में आपको ड्राइवर प्लस टू सीटिंग वाला एक वॉक थ्रू कैबिन मिलता है। वॉक थ्रू कैबिन यानी कि आप इस दरवाजे से चढ़कर इस दरवाजे से काफी आसानी से उतर सकते हो। दोस्तों ये फीचर काफी काम आता है जब आप गाड़ी किसी दीवार को सटा कर लगाते हो, जब आपको ड्राइवर साइड में उतरने से जगह नहीं मिलती तब आप लेफ्ट साइड से बड़ी आसानी से उतर सकते हैं।
Intra V30 में आपको ड्राइवर प्लस वन सीटिंग वाला वॉक थ्रू कैबिन मिलता है। इन गाड़ियों में जी एस ए यानी कि गियर शिफ्ट एडवाइजर भी दिया गया है, जो ड्राइवर को बताता है कि कब इसका गियर अप शिफ्ट करना है और कब डाउन शिफ्ट करना है, जो कि माइलेज को सुधारने में काफी मददगार साबित होता है। उसी के साथ साथ इसमें नया डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जिसमें ढेर सारे इंडिकेशंस दिए गए हैं और ड्राइवर इसे आसानी से पढ़ भी सकता है। इन गाड़ियों के एसी वेरिएंट में आपको कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम भी दिया गया है, जिसमें यूएसबी, ऑक्स और पेन ड्राइव और एफएम के फीचर्स है, जो काफी मददगार साबित होते हैं जब आपकी गाड़ी को एक लंबा ट्रिप मारना होता है। उसी के साथ साथ इसमें यूटिलिटी फीचर्स जैसे कि lockable glove box, sun visors, seat belts, interior lights और 5 वोल्ट का मोबाइल चार्जर भी दिया गया है, ताकि ड्राइवर ऑन द गो अपना फोन चार्ज कर सके। तो दोस्तों इतने सारे फीचर्स आपको टाटा मोटर्स की इंट्रा सीरीज में दिए गए हैं। वीडियो को एंड करने से पहले आइए जानते हैं इन दोनों गाड़ियों के एप्लीकेशंस यानी कि इन्हें आप कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं उस चीज के बारे में। अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा तो इन दोनों गाड़ियों में काफी ज्यादा डिफरेंसेस है। Intra V10 44 HP के इंजन के साथ आपको एक टन के पेलोड की क्षमता देती है, वहीं पर इंट्रा V30 आपको 70 HP के इंजन के साथ 1.3 टन के पेलोड की कैपेसिटी प्रदान करती है। इंट्रा V30 को आप ढेर सारे एप्लीकेशंस जैसे कि market load, fruits and vegetables यानी कि तरकारी, industrial goods, cement bags, water distribution, hardware, LPG cylinders, cold containers, e commerce, FMCG, medicine distribution, iron steel, fisheries जैसे कई सारे एप्लीकेशंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। वहीं पर आप इंट्रा V10 को ढेर सारे एप्लीकेशंस जैसे कि मार्केट लोड, मंडप decorators, event management, milk distribution, bakery, furniture, scrap management, garbage management, catering, textiles, plant nursery, civil services, medicine distribution, water distribution और सिलेंडर डिस्ट्रीब्यूशन जैसे कई सारे एप्लीकेशंस में इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों अगर आपके लोड का आकार ज्यादा है और वजन कम है तो आप इंट्रा V10 जरूर लीजिए। अगर आपके लोड का आकार कम है और वजन ज्यादा है तो आप V30 भी ले सकते हैं। तो Truck Talks देखने वाले हमारे सभी प्रिय दोस्तों, कैसी लगी आपको टाटा मोटर्स की इंट्रा V30 और इंट्रा V10 का एक कंपैरिजन वीडियो, मुझे नीचे comments section में जरूर बताना। दोस्तों मुझसे जितना हो सके उतने मैंने डिटेल्स इस वीडियो में कवर किए हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में ये डाउट था कि भाई इंट्रा V10 और V30 तो सेम है, तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, दोनों गाड़ियों में बहुत ज्यादा डिफरेंसेस है। क्योंकि बहुत लोगों ने पिछले वीडियोस में भी कमेंट किया था कि दोनों गाड़ियां सेम है, तो दोस्तों दोनों गाड़ियां बिल्कुल भी सेम नहीं है, दोनों गाड़ियां अलग अलग गाड़ियां हैं। इसीलिए ये वीडियो हमने बनाया खासकर आप लोगों के लिए। तो वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे comments section में जरूर बताना। मैं मिलता हूं आपको ऐसी ही किसी खूबसूरत वीडियो के साथ अगली बार, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।